हेलो दोस्तों, तो आप भी हो जाईए बुद और मायरा की शादी में शामिल ये शादी होने वाली है बहुत ही ज़्यादा खास और वीडियो को एंड तक जरूर देखिए क्योंकि शादी में है एक बहुत बड़ा सस्पेंस तो आज है बुद और मायरा की शादी मायरा महंदी लगवाने में बिजी है और मायरा की महंदी सेरमनी चल रही है और उसकी दोस्त शिजुका उसके साथ ही खड़ी हुई है और वहाँ पर बुद्ध भी बदरीनाथ के साथ अपने कमरे में त्यार हो रहा है बुद्ध बहुत ही खुश होता है और बदरीनाथ से बोलता है आज मेरे सारे सपने पूरे होने जा रहे हैं मुझे माहरा बहुत पसंद है बदरीनाथ बोलता है हाँ दोस्त तू बड़ाई खुश नसीब है जो तेरी माईरा के साथ शादी तै हुई है और वे त्यार होने लग जाते हैं फिर बदरीनाथ धूले राजव बुद को मेरिस हौल में लियाता है वहाँ पर बहुत सारे लोग हा रखे होते हैं बुद की शादी में शामिल होने के लिए तबी सामने से धुलन भी आ जाती है बुद बहुत खुश होता है लेकिन उसे एक बात अजीब लगती है कि उसकी प मैंने का हटाओ तब भी वे मना कर देती है लेकिन बहुत ज़्यादा जिद करने के बाद धुलन अपना गुंगड हटाई लेती है जब वे गुंगड हटाती है तो बुद को पता चलता है कि वे तो मायरा नहीं वे तो कोई और लड़की है और तभी शुजुका आती है और बुद से बोलती है कि माईरेका किसी ने किड्नैप कर लिया तबी बुद बहुत ज़्यादा डर जाता है और तबी बुद फोन करकर वहाँपर डिटेक्टिब महुल को बुला लेता है डिडेक्टिम महुल भी माँ पर आ जाते हैं और अपनी इंवेस्टिगेशन शुरू कर देते हैं तो डिडेक्टिम महुल पूछते हैं कि तुम्हें किन किन लोगों पर शक है तो बुद्ध बोलते हैं कि मुझे चार लोगों पर शक है पहला डोरी मौन, दूसरा ये लड़की, तीसरा राटी सर और चोथा जीवा मुझे इन चारों लोगों पर शक है तबी डिडेक्टिम महुल उन चारों को एक अलग कमरे में ले जाकर उनसे पूछ ताश शुरू कर देते हैं डिडेक्टिम महुल चारों को एक खाली कमरे में लेकर आजाते हैं तो सबसे पहले वैप पूछते हैं राटी सर से तो राटी सर बोलते हैं कि मैं तो मैरेज हॉल में था इसलिए मुझे इस किड्नैप के बारे में कुछ नहीं पता फिर वैं पूछते हैं उस लड़की से तो लड़की बोलती है कि मुझे तो पता चला था कि मेरी शादी बुद्ध के साथ तै हुई है इसलिए मुझे माईरा के किटनेप के बारे में कुछ नहीं पता फिर वैं पूछते हैं जीवा से तो जीवा बोलता है कि मैं इस इलाके का दूद सप्लाई करता हूँ सारी जहंगा और आज मेरा दूद नहीं आया था इसलिए मैं उसको लेकर बहुत ज़्यादा परेशान था और फिर आखरी में डिरेक्टे पूछते हैं डोरी मॉन से तो डोरी मॉन बोलता है कि मैं भी मैरिज हॉल में था और थोड़ी देर के लिए मैं दुकान पर कुछ काम से गया था और ये सब बाते सुनकर डिरेक्टे महूल को कुछ समझ नहीं आता है लेकिन डिरेक्टे महूल चारों तरफ आके घुमाते हैं और भार देखते हैं और समझ जाते हैं कि माईरा का किड्नैप किसने करे तो दोस्तों क्या आपको पता चला कि माईरा का किड्नैप किसने करे अगर हां तो आप जल्दी से अपना अंसर कमेंट कीजिए और अगर नहीं तो आपके पास सोचने के लिए 10 सेकिंड है दियान से सोचिए और बताईए तो दोस्तो आईए जवाब जानते हैं उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजे और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो सब्सक्राइब करकर ओल का बटन दवा दीजे तो दोस्तो मायरा का किड्नैप और किसी ने नहीं मायरा का किड्नैप करें जीवा ने तो आईए जानते हैं कैसे तो जैसा आप जानते हैं कि जीवा ने का था कि आज दूद नहीं आया था और मैं ही यहाँ पर सारी इलाकों का दूद सप्लाई करता हूँ लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे पीछे टेवल पे एक दूद की बहुत बड़ी बोटल पड़ी हुय है तो इससे पद़ा चलता है कि यहाँपर दूद आ रखा है तो इससे पद़ा चलता है कि जीवा ही जूट बोल रहा है और जीवा नहीं मायरा का किड्नैप कर रहे फिर तभी डिटेक्टिव जीवा को हतकडी पिना देते हैं और उसके बाद बोद और मायरा के शादी हो जाती है और बहुत सारे लोग शामिल होते हैं और डोरी मौन खुशी के मारे उचलने लगता है